Hello friends, my name is Taj Tamboli and welcome to my YouTube channel Softech for you. आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने, जब भी हम लोग अपने वीडियो टैग में autoplay attribute यूज करते हैं तो autoplay attribute का यूज ही यही कि जब भी हम लोग अपने वेब पेज को यहाँ पे रिफ्रेश कर देंगे तो जो भी हम लोग की वीडियो यहाँ पे ऑटोमेटिकली प्ले होना चाहिए। लेकिन अगर आप लोगों की वीडियो यहाँ पे ऑटोमेटिकली प्ले नहीं हो रही है तो इसके लिए मैं आज के इस वीडियो में आप लोग को थ्री सॉल्यूशन ऐसे बताऊंगा, उसमें से कोई एक सॉल्यूशन भी अगर आप लोग सही से यूज करोगे तो आप लोग अपने वीडियो को autoplay यहाँ पे कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो का फ़र्स्ट सॉल्यूशन है आप लोगों को, जैसे आप लोगों ने यहाँ पे autoplay attribute यूज किए तो इसके आगे आप लोग जैसे लूप एंड यहाँ पे म्यूटेड ये एट्रीब्यूट यूज करोगे, कंट्रोल एस कर देंगे और जैसे रिफ्रेश करेंगे तो भी आप लोगों का यहाँ पे ये जो वीडियो है ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे प्ले हो जाएगा। लेकिन जैसे आप लोगों ने लूप भी एट्रीब्यूट सही से यूज किया और म्यूटेड भी एट्रीब्यूट सही से यूज किए, फिर भी अगर आप लोगों का यहाँ पे वीडियो प्ले नहीं हो रहा है ऑटोमेटिकली, तो इसके लिए आप लोग क्या करना है, autoplay attribute के आगे आप लोगों को इक्वल टू डबल कोड में यहाँ पे सिर्फ उसकी वैल्यू देना है, यहाँ पे autoplay autoplay वैल्यू देना है, कंट्रोल एस करना है और यहाँ पे आप लोगों को रिफ्रेश करके चेक करना है। तो यहाँ पे आप लोगों की जो भी वीडियो है ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे प्ले होंगी। ये फ़र्स्ट सॉल्यूशन है। उसके बाद में सेकंड सॉल्यूशन है, यहाँ पे जैसे आप लोग देख सकते हैं कि जैसे आप लोगों ने यहाँ पे लूप यूज किए, म्यूटेड यूज किया और फिर autoplay equal to autoplay दिए तो आप लोग को यहाँ पे वीडियो प्ले हो रही है। लेकिन कुछ कंडीशन ऐसी भी हो सकती है जैसे आप लोग यहाँ पे लूप यूज नहीं करना है, या फिर जैसे आप लोग यहाँ पे ये म्यूटेड है ये एट्रीब्यूट भी यहाँ पे यूज नहीं करना है, सिर्फ आप लोगों को autoplay चाहिए था। जैसे हम लोग autoplay equal to autoplay दे दिए, कंट्रोल एस किए और जैसे रिफ्रेश किए तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ये वीडियो प्ले नहीं होंगी। जैसे हम लोग यहाँ पे इसकी जो वैल्यू है इसे हम लोग यहाँ पे रिमूव कर देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे और यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे और जैसे रिफ्रेश किए तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ये वीडियो प्ले नहीं होंगी। लेकिन आप लोग सिर्फ यहाँ पे autoplay attribute दे के आप लोगों को आपका जो वीडियो है इसे प्ले करना है। तो इसके लिए जो सेकंड सॉल्यूशन है, आप लोग क्या करना है, जैसे मैं इसे स्क्रीन मैक्सिमाइज कर देता हूँ तो यहाँ पे आप लोग कस्टमाइज, जो गूगल क्रोम का कस्टमाइज है थ्री डॉट यहाँ पे आप लोग को होंगे, इसके ऊपर आप लोग को क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे सेटिंग्स में आप लोगों को प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे आप लोगों को साइट सेटिंग्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करने के बाद में यहाँ पे आप लोग को एक ऑप्शन शो होगा एडिशनल कंटेंट सेटिंग, इसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करना है, फर्स्ट ऑप्शन आप लोग यहाँ पे साउंड शो होगा या यहाँ पे कहीं पे भी साउंड अगर आप लोगों को शो हो रहा है तो उस साउंड पे आप लोगों को क्लिक करना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद में जैसे हम लोगों ने ऑडियो को भी यहाँ पे हम लोगों ने ऐड किए थे, वैसे ही यहाँ पे आप लोगों को वीडियो को भी यहाँ पे ऐड करना है। तो उसके लिए जो वीडियो का यूआरएल है ये यहाँ पे आप लोगों को पेस्ट करना है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ऐड जो बटन आप लोग यहाँ पे दिया हुआ है जैसे अलाउ टू प्ले साउंड, तो इसके आगे एक ऐड बटन है, इस ऐड बटन पे आप लोगों को क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करने के बाद में जो वीडियो का जो यूआरएल है जो यहाँ पे आप लोग शो होगा उसका एड्रेस यहाँ पे आप लोग क्लिक करना है, इसे सिलेक्ट करके कंट्रोल सी कर देना और यहाँ पे आप लोगों को ये जो साइट आप लोगों को पूछा गया है ऐड साइट, तो यहाँ पे इसे पेस्ट करना है, कंट्रोल वी कर देना। उसके बाद में यहाँ पे ऐड पे क्लिक कर देना। ऐड पे क्लिक करने के बाद में जैसे हम लोग ये वीडियो की फाइल है यहाँ पे जो वीडियो डॉट HTML आप लोगों को शो होंगी, तो यहाँ पे आप लोग एक ऑप्शन आप लोगों को शो होगा, इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप लोग सिर्फ चेक करना है, साउंड में आप लोग को यहाँ पे अलो करना है। अगर आप लोगों को यहाँ पे ऑटोमेटिकली डिफॉल्ट होगा तो यहाँ पे इससे आप लोगों को चॉइस होगा तो यहाँ पे इसे अलो कर दो, या म्यूट होगा तो यहाँ पे इसमें अलो पे क्लिक कर दो।
अलो करने के बाद में अब हम लोग अपने वीडियो पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे जो हम लोग का ओपन है, और यहाँ पे सिंपली हम लोग रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आप लोग का वीडियो प्ले हो जाएगा। जैसे मैं इसे हाफ स्क्रीन कर देता हूँ और यहाँ पे मैं आप लोग क्लियर करता हूँ। जैसे देख लो आप लोग autoplay सिर्फ एट्रीब्यूट यूज करोगे तो भी आप लोगों का ये वीडियो प्ले हो जाएगा। तो ये सेकंड सॉल्यूशन है। उसके बाद में आज के इस वीडियो का थर्ड नंबर सॉल्यूशन है। जैसे आप लोगों को यहाँ पे लूप या फिर म्यूटेड एट्रीब्यूट यूज करना है आप लोग यूज कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे जो autoplay attribute हम लोगों ने यूज किया हुआ है यहाँ पे इसे रिमूव कर देंगे और यहाँ पे हम लोग आईडी एट्रीब्यूट दे देंगे और आईडी वैल्यू यहाँ पे दे देंगे हम लोग autoplay. Autoplay यहाँ पे उसके वैल्यू दे दिए, मतलब आईडी नेम हम लोगों ने autoplay दिए। अब यहाँ पे हम लोग जावास्क्रिप्ट यूज करेंगे तो यहाँ पे क्लोज वीडियो टैग के बाद में आप लोगों को एंटर करना है और जैसे जावास्क्रिप्ट का कोड मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। जैसे स्क्रिप्ट आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं तो हम लोगों ने यहाँ पे जावास्क्रिप्ट यूज किया हुआ है। Window dot onload equal to function आप लोगों को देना है और document dot get element by ID. तो यहाँ पे ओपन ब्रैकेट से क्लोज ब्रैकेट के बीच में डबल कोट में जो आईडी आप लोगों ने यहाँ पे क्रिएट किए उस आईडी का नेम आप लोग यहाँ पे सही से देना है। उसके बाद में यहाँ पे डॉट प्ले ये फंक्शन आप लोग इनबिल्ड यूज कर दोगे, सेमी कॉलन दोगे, कंट्रोल एस कर देंगे और जैसे हम लोग यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आप लोगों की जो भी वीडियो है ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे प्ले हो जाएंगे।